आपका स्वागत है आज के लिए अपडेट आपके लिए है कि आज हम डिसकस करने जा रहे हैं यूपी एसी ने जो यूपी एसी का एक्जाम कलेंडर 2023 का ठीक है तो जैसे कि इंपोर्टेंट्स एक्जामनेशन की बारे में आपको बताऊंगा जो कि लोगों को जानने की बहु कि पीछे हो जाते हैं को पहले का एक्जामनेशन है तो वह उसके लिए होगों ठाज चलते हैं इमक्एरट एक्जामनेशन के लिए तो इमपोर्टन एक्जामनेशन सबस्जाला, Most popular UPSC करता है, Equals Civil Services जो मेरे एक्वाइब किसी का पर्सनल लेकिन मैंने जो देखा रहा है वह है एंडी यह वाला ठीक है एंडी और एन नेवल अकेडमी और नेवल डिफेंस अकेंडमी जैसे यह दे सकते हैं जैसे कि इसका जो एक एक ग्जामिशन होगा वह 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 सोला चार को मैं लग वह अपर उसमें एक और जो पॉपलोड होता है इसका प्रेलिम सो सेम इडिय होगा ठीक है मलब 28 माई को और जो मेंस होगा वह इसका अलाग है यह 26 ग्यारा मलब 26 ग्यारा मलब 26 नाममर को होगा यह 10 डे एग्जामिशन है ठीक है और हाँ एक चीज़ा मैं को एक जो होता है हमारा जो इस अमने इंडियन इंजिनिंग सर्विससेश का तो जो उसका एक्जामिशन होगा वह वह वाट 26 जून को सवरी 23 जून को आप देख सकते हैं प्राइडे गो ठीक है यह ठीक एक्जामिशन है और इसका और रीडे एक्जामिशन है हाँ और एक है जड़ता कमभाइन मेडिक सर्विसस का एक्जामिशन जो कि होगा 16 जूलाई को ठीक है एक है सेंटर आंप फोर्स फोर्स ठीक है उनका होगा 6-8 मतलब 6 अगस्त को एक्जामिशन तो यह कुछ इंपोर्टन एक्जामिशन से जिसके मारे मैं आपको बता दिया अब जैसे कि आभी 14 सितंबर को मतलब बागी मैंने यह कालेंडर में डिसक्रिशन डाल दूगा आप अपना एक्जामिशन आगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं तो ठीक है वीडियो इंपर्यमेंट वी लगी तो वीडियो को लाइक और चान को सब्सक्राब करना होगे थेंक्यू